प्रेम के पग धरैया हा अंजाम के बारे में नहीं सोचे दाऊ जी।
तोला देखे बर दिल बेकरार होगे रे, अरे आजा इंतजार होगे रे।
एक छत्तीसगढ़ी फिल्म आदरणीय गोमल जी के द्वारा निर्माण किया गया है और जो कि कोरोना काल में थोड़ी रिलीजिंग में थोड़ी तकलीफ हुई है, जिस फिल्म का नाम है सोचत सोचत प्यार होगे। और ये बहुत अच्छी फिल्म बन पड़ी है। मैंने इसकी एडिटिंग देखी है, मैंने शूटिंग में हिस्सा लिया है और सौभाग्य से मुझे भी एक छोटा सा रोल इस फिल्म में करने का मौका मिला है। अतः मैं इस रोल के लिए और मुझे मौका देने के लिए जसबीर जी को बहुत बधाई देता हूँ। साथ ही सोचत सोचत प्यार होगे इस फिल्म के सभी कलाकार जो फ्रंट में हैं, पर्दे पर दिखेंगे और जो पर्दे के पीछे जो कार्य कर रहे हैं, उन सभी का जो सहयोग हम सबको मिला है, उस सब के लिए मैं सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और ये उम्मीद करता हूँ कि जब भी हम इस परिस्थिति से उबरेंगे तो ज़रूर यह फिल्म जो है वो हमारी रिलीज़ होगी। और आप सभी से गुजारिश है कि सोचत सोचत प्यार होगे इस फिल्म को ज़्यादा से ज़्यादा हमें दर्शक मिले और आप सब देखें और सब लोग पसंद करें, यही मैं आप सबसे कामना करता हूं और आप सभी को शुभकामनाएं देता हूं। पुनः एक बार सभी कलाकारों को मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं।
नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं अनु टंडन, समाज सेवा के क्षेत्र से, और मैं एक कलाकार भी हूँ। अभी एक नई मूवी हमारी आने वाली है, सोचत सोचत प्यार होगे, जिसमें आपको फुल टू इंटरटेनमेंट देखने के लिए मिलेगा और एक जागरूकता प्रधान संदेश भी देखने को मिलेगा। मैं तो अपने परिवार के साथ जाऊंगी ही, आप सब भी ज़रूर आइए और इस मूवी को ज़रूर देखिए, सोचत सोचत प्यार होगे।
हेलो गाइस, सोचत सोचत प्यार हो गया मूवी जल्द ही आने वाला है। इसमें मेरी फ्रेंड दिव्या प्रसाद ने भी काम किया है। मैं बहुत इस मूवी को देखने के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। सो प्लीज़ आप भी इस मूवी को देखने के लिए ज़रूर जाइएगा। क्या नाम बताया मैंने? सोचत सोचत प्यार हो गया।
मामा, हाँ? तैं एक काम कर, आप केवल मास्टर जी से दोस्ती के हाथ ला बढ़ाओ, ओकर बाद के पूरा काम ला मैं हा देख लूं।